तो कैसे हैं आप लोग?
Welcome to mind your own business subscriber.
और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर चप्पल फेंक के मारो या फिर छर्रे वाली गन, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।
हेलो दोस्तों, तो आज की मूवी का नाम है Staffing. Staffing का सीधा मतलब कौन काम करेगा। तो देखते हैं इसकी डेफिनेशन थोड़ी डीप में। Staffing involves finding the right person for the right job, hiring the right qualification, doing the job at the right time. यानी जिस टाइम हमें ज़रूरत हो उस टाइम ऐसा पर्सन सेलेक्ट करना जिसके पास राइट क्वालिफिकेशन हो, टैलेंट हो और वो काम कर सके। तो Staffing का मतलब सही टाइम पे सही पर्सन को लेके आना ताकि वो काम कर सके और हमारी ऑर्गेनाइजेशन को ऊंचाइयों पर लेके जा सके। तो अब हम देखते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ Staffing. पहला, फिलिंग द वेकेंट जॉब। अगर हम Staffing ही नहीं करेंगे तो वेकेंट जॉब को कौन भरेगा, और जब जॉब नहीं भरेगी तो काम कौन करेगा। अगला, राइट कॉम्बिनेशन। पर्सन को उसकी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग जॉब मिलेगी। Third, growth of an enterprise. अगर जो हमारा एम्प्लॉय है वो टैलेंटेड है तो कंपनी की ग्रोथ तो होगी ना। Fourth, helps in competing. दो कंपनीज का एग्जांपल लेते हैं, एक आती है अपनी यूट्यूब, दूसरा आता है टट्टी टॉक। हमारी वाली जो कंपनी है ना उसके एम्प्लॉय टैलेंटेड है, ये लोग नए नए थिंग्स, क्रिएटिव इनोवेटिव आइडियाज़ लाते रहते हैं। बट ये वाली कंपनी के एम्प्लॉयज़ है ना एकदम टट्टी हैं, कहीं पर भी हक देते हैं। तो कौन सी कंपनी ग्रो करेगी? अरे सर, ये भी कोई पूछने वाली बात है, ऑफ कोर्स यूट्यूब। तो अगला आता है optimum utilization of human resources. अब हम Staffing में ना सही पर्सन को सही काम दे रहे हैं तो उसकी ना यूटिलाइजेशन अच्छी होगी। Sixth, improve job satisfaction. अब जब हर बंदे को उसकी क्वालिफिकेशन के हिसाब से उसको काम मिला है तो उसकी सेटिस्फैक्शन ना इम्प्रूव होगी। तो अब आते हैं हम अपने अगले टॉपिक एचआरएम डिपार्टमेंट पे, यानी ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट डिपार्टमेंट। जो ऑर्गेनाइजेशन बड़ी होती है उनमें ना Staffing के लिए अलग से डिपार्टमेंट बना दिया जाता है जिसको कहते हैं एचआरएम डिपार्टमेंट। तो अब हम बात करते हैं Staffing प्रोसेस की। Number one, estimating man power. सबसे पहले हम ये देखना होगा कि हमें कितने लोगों की ज़रूरत है और कैसे पता लगेगा। तो इसके लिए हमें सबसे पहले वर्कलोड एनालिसिस करना पड़ेगा। इसका मतलब हमारे पास कितना काम है। अगला हम देखेंगे वर्कफोर्स, उस काम को करने के लिए हमारे पास कितने लोग हैं। अगर लोगों की ज़रूरत और है तो हम Staffing स्टार्ट करेंगे, यानी लोगों को काम पे लगाना स्टार्ट करेंगे, नए लोगों को लाएंगे। अगर लोगों की ज़रूरत नहीं है, यानी वर्कलोड कम है और काम करने वाले लोग ज़्यादा हैं, तो हम Staffing करेंगे क्यों? हम पुराने वाले लोगों को ही निकालेंगे।
सेकंड प्रोसेस है रिक्रूटमेंट। रिक्रूटमेंट का मतलब कि हम लोगों को अट्रैक्ट करें कि आप हमारे यहाँ आओ और हमारे यहाँ आके काम करो। थर्ड आता है सिलेक्शन। ये एक तरह की नेगेटिव प्रोसेस होती है, क्योंकि मोस्टली क्या होता है ना, हमें ज़रूरत कम लोगों की होती है लेकिन फॉर्म ज़्यादा लोगों के आ जाते हैं। जैसे मान लो हमें सत्तर से अस्सी लोगों की ज़रूरत है और दस हज़ार लोगों ने फॉर्म भर दिए, तो सिलेक्शन में हम जितने लोग सेलेक्ट करते हैं ना, उससे कहीं गुना लोग रिजेक्ट करते हैं। फोर्थ आता है प्लेसमेंट एंड ओरिएंटेशन। प्लेसमेंट का मतलब उसको जॉब मिलेगी, ओरिएंटेशन का मतलब पुराने लोगों के साथ नए लोगों को इंट्रोड्यूस करवाना। फिफ्थ आता है training and development. Time to time इनकी ट्रेनिंग करना, क्योंकि अगर हमने इनको काम पे लगा के ऐसे ही छोड़ दिया तो इनकी कैपेबिलिटी कम हो जाएगी। बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के लिए Staffing यहीं तक है, लेकिन अगर एचआरएम डिपार्टमेंट नहीं है, if there is no HRM department, so हमें तीन पॉइंट और करने पड़ेंगे। छठा आता है परफॉर्मेंस अप्रेजियल। वो एम्प्लॉयज़ कैसा हमारी ऑर्गेनाइजेशन में परफॉर्म कर रहे हैं, उनकी एक रिपोर्ट तैयार करना कि वो कैसा परफॉर्म करते हैं। नेक्स्ट आता है प्रमोशनल एंड करियर प्लानिंग। जैसा उन्होंने परफॉर्मेंस दी उसके अकॉर्डिंग उनको प्रमोशन देना और फ्यूचर के लिए आगे चीज़ें देखना। फिर लास्ट आता है कंपनसेशन। फिर उसके अकॉर्डिंग उनको कंपनसेशन देना यानी सैलरी देना। तो बस यार आज के लिए इतना बहुत है, ज़्यादा पढ़ोगे तो थक जाओगे। अगर तुम नए हो तो
चैनल को सब्सक्राइब घंटा घंटी कर दो।
मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।
सफर कैसा है ये सफर, मंजिलों की न है कोई खबर।